अ, नमस्कार। अ, आज हम डिस्कस करेंगे US और India के बारे में। अ, आजकल हम सुन रहे हैं लो- बहुत से लोग यूएसए से India वापस जा रहे हैं। रीज़न कुछ भी हो सकता है। रिसेंट Layoffs हो रहे हैं काफ़ी सारे, ब- बहुत सारी Tech कंपनीज में Layoff हुए हैं और आगे भी कंटिन्यू हो रहे हैं। Some time I think late last year ये Layoffs का सीज़न स्टार्ट हुआ था और अ, शुरुआत में भी 2023 के ये जारी है। तो बहुत बारी लोगों को ना ये क्वेश्चन आता है दिमाग में कि US बहुत अच्छा है, India बहुत अच्छा है। तो अ, आज का जो ये टॉपिक है मैं इसके ऊपर फोकस करना चाहता हूँ कि अ, क्या चीज़ US में अच्छी है, क्या चीज़ India में अच्छी है। और मैं इसलिए बोल रहा हूँ ये वाला कि मैं दोनों ही जगह रह चुका हूँ और मैं काफ़ी मैं India आता जाता रहता हूँ। तो अ, जैसा आप देख सकते हैं मैं शुद्ध हिंदी में भी बात कर रहा हूँ, तो अ, जबकि मैं रहता US में हूँ। अ, तो मैंने ये सोचा कि अ, क्योंकि ये मैं काफ़ी क्वेश्चन सुनता हूँ लोगों से, काफ़ी लोगों से डिस्कस भी करता हूँ। मेरे अपने बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो यूएसए से India मूव हो गए हैं। अ, हम लोग भी मतलब सोच ही रहे हैं कि शायद India चले जाना चाहिए। तो आज मैं फोकस पूरा इसी चीज़ पे रहेगा कि US वर्सेस India, क्या अच्छा है, क्या बुरा है, किसके लिए कैसा सूटेबल रहेगा या नहीं रहेगा। इसी के ऊपर आज हम लोग अ, बात करेंगे। तो पहले मैं शुरुआत करता हूँ यूएसए से। यूएसए में अच्छा क्या है? तो अ, अ, सबसे पहली चीज़ तो मैं ये बोलूँगा, यूएसए में जो लोग हैं इन जनरल बहुत हेल्पफुल नेचर के हैं, बहुत ऑनेस्ट हैं। तो आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आप जाओगे, आपको कभी कोई कोई पुलिस तंग नहीं करेगी, कोई आपसे कुछ पूछेगा नहीं। चीज़ें सारी अपने सीमलेस तरीके से चलती रहेंगी। ज़्यादातर आप किसी भी बड़ी सिटीज़ में जाओ, वहाँ लोग जनरली बहुत हेल्पफुल हैं, ऑनेस्ट हैं, कोई चोरी चकारी ज़्यादा नहीं करते। होती हैं, मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि बिल्कुल नहीं होती, होती ज़रूर हैं, लेकिन चलता रहता है। अब बात आती है कि रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो बहुत ही बेहतरीन है। जैसे किधर भी चले जाइए आप US में, रूरल एरिया में हो या सिटीज़ एरियाज़ में हो, रोड्स वगैरह बहुत बढ़िया बनी हुई है, कोई गड्ढे वगैरह कुछ नहीं है। ट्रैफिक वेल ऑर्गेनाइज्ड है, आ, लोग ध्यान से चलाते हैं गाड़ियाँ, अपनी अपनी लेन में चलाते हैं गाड़ी, तो वो चीज़ अच्छी है। रोड रेज वगैरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है यहाँ पे, एटलीस्ट मैंने तो नहीं देखा, मेरे को दस साल से ऊपर हो चुके हैं यहाँ पे रहते हुए, तो वो भी चीज़ अच्छी है। बाकी नेचुरल ब्यूटी बहुत बढ़िया है यहाँ पे, हर तरफ लेक्स हैं, पहाड़ हैं, हरियाली है। अ, जैसे मैं वेस्ट कोस्ट पे रहता हूँ तो यहाँ पे काफ़ी हरियाली वगैरह रहती है। वेदर बहुत अच्छा है। पॉल्यूशन लेवल बिल्कुल मतलब नील के बराबर है यहाँ पे। ए क्यू आई मतलब बीस तीस पंद्रह ऐसे रहती है। अ, मैं ओरिजिनली दिल्ली गया था तो दिल्ली में मतलब चार सौ पाँच सौ छः सौ ऐसे भी हो जाती है। तो यहाँ पे जस्ट फॉरेस्ट फायर्स जब आती हैं वो अनाउंसमेंट कर देते हैं पूरा, तब होती है यहाँ पे दो सौ तीन सौ चार सौ। आपने भी सुना होगा फॉरेस्ट फायर्स हो जाती हैं यहाँ पे, वो नेचुरल फिनोमिनन है।
नॉट बिकॉज ऑफ कि आप गाड़ियाँ चला रहे हो या पराली जला रहे हो, उसके चक्कर में होता है। तो वो चीज़ों में US बहुत अच्छा है। बाकी आप लोग जानते होंगे बहुत से लोग यहाँ पे मास्टर्स करने आते हैं या एमबीए करने आते हैं या इवन पीएचडी करने आते हैं, तो उस लिहाज से भी US बहुत अच्छा है। रिसर्च फैसिलिटीज़ यहाँ पे अनपैरेलल्ड हैं। आप स्टैनफोर्ड चले जाओ, एमआईटी चले जाओ, यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया बर्कली चले जाओ, बहुत ही टॉप क्लास इंस्टीट्यूशंस हैं और यहाँ पे रियली रिसर्च में बहुत फोकस करा जाता है। मुद्दे की बात ये, पैसा बहुत है यूएसए के पास, तो इन्वेस्ट बहुत करते हैं पैसा, है ना। और रिसर्च में क्या होता है कि आप किसी भी चीज़ पे फोकस जब आप करते हो, ज़रूरी नहीं है उसका आउटकम निकलेगा या नहीं निकलेगा। तो कई बार क्या होता है, दस चीज़ करोगे तो उसमें से एक चीज़ सक्सेसफुल होगी। तो India क्योंकि डेवलपिंग कंट्री है, वहाँ उनके लिए इतना पैसा डाल पाना थोड़ा मुश्किल है, यूएसए के लिए आसान है। तो यूएसए बहुत करती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पैसा बहुत डालते हैं और रिसर्च वगैरह अच्छी क्वालिटी की होती है। और आप देख भी सकते हैं, चाहे इंटरनेट लो, चाहे मोबाइल फ़ोन लो, चाहे कोई लेटेस्ट स्टार्टअप्स देख लो, कोई भी, सारी यूएसए बेस्ड है बेसिकली, है ना। तो इससे साफ पता चलता है कि यूएसए में इनोवेशन रिसर्च पे फोकस बहुत ज़्यादा है। तो ये तो चीज़ हो गई अच्छी। और जनरली यहाँ पे इंडिविजुअलिस्टिक सोसाइटी है, तो सब लोगों को ना इंडिविजुअल के ऊपर फोकस करने के लिए दिया जाता है। तो यहाँ पे फैमिली भी होती है, ऐसा नहीं है कि फैमिली नहीं है, बट लोगों को इंडिपेंडेंस पे बड़ा फोकस दिया जाता है। तो जैसे छोटे बच्चे होते हैं उन्हें यंग अडल्ट्स बोलते हैं यहाँ पे, इवन जो टॉडलर्स होते हैं उनको भी यंग अडल्ट्स बोलते हैं, इंडिविजुअल मानते हैं उनको। तो उनसे नाम पूछना, सब आप इसमें डायरेक्ट स्ट्रेट नाम लेके बात करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि डिसरिस्पेक्टफुल है एक दूसरे के प्रति, बट ये यहाँ का कल्चर है ऐसा। दूसरा, it is very multi ethnic, right. USA is a multi melting pot for the whole world. तो यहाँ पे आपको यूरोप से, एशिया से, अफ्रीका से, लैटिन अमेरिका से, दुनिया जहान के लोग आके रहते हैं। तो जिसको शौक़ है अलग अलग लोगों से मिलने का या एथनिसिटी से देखने का, तो यहाँ US में भरपूर है वो। आपको लगभग लगभग हर कोस्ट पे, चाहे आप ईस्ट कोस्ट पे हो या वेस्ट कोस्ट पे हो, आपको बहुत लोग मिलेंगे जो बाहर से आए के यहाँ पे बस चुके हैं या काम करने के लिए आए हुए हैं, राइट। तो मैक्सिकन है, लैटिन पीपल हैं, ईस्टर्न यूरोपियन है, वेस्टर्न यूरोपियन है, अफ्रीकन है, नॉर्थ अफ्रीकन है, फ्रेंच है, like you name it and you will find them here, right. तो उस हिसाब से बहुत डाइवर्सिटी है। आ, इसी चक्कर में क्या होता है कि यहाँ पे खाना भी बहुत डाइवर्स है। तो आप चाहोगे कि मुझे लेबनीज़ कजीन खानी है या ग्रीक कजीन खानी है या मैक्सिकन कजीन खानी है, तो वो सब आपको यहाँ पे मुहैया रहती है, आराम से मिल जाती है, मतलब आपको ज़्यादा ढूंढना नहीं पड़ता। क्वालिटी कैसी है वो अलग हो सकता है, लेकिन आ, आपको अवेलेबिलिटी सारी है, मतलब ढूंढना नहीं पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे सारी इतनी वैरायटी रहती है। तो ये तो चीज़ हो गई यूएसए के बारे में अच्छी। अब क्या चीज़ इतनी अच्छी नहीं है वो भी मैं बताना चाहता हूँ। एक चीज़ और मैं बोलूँगा अच्छी में कि यूएसए ना ऑटोमेशन पे, प्रोडक्ट्स पे बहुत फोकस्ड है।
यहाँ पे क्या है, पूरा फोकस ऑटोमेशन पे रहता है कि कैसे आपका काम आसान बनाया जा सकता है, उसके लिए मैं क्या ऑटोमेशन कर दूँ, क्या मशीन्स बना दूँ, क्या प्रोडक्ट्स बना दूँ। तो यहाँ पे जो सुविधा वाली चीज़ें हैं वो बहुत सस्ती मिलती हैं एक्चुअली। तो जैसे गाड़ी है, आपको हर जगह जाना है गाड़ी से जाना है। ट्रेन की सुविधा यहाँ पे ऑलमोस्ट नॉन एग्जिस्टेंट है। बस सिस्टम भी बहुत किसी किसी में अच्छा है, किसी जगह पे नहीं अच्छा है। तो मान के चलिए सब अपनी अपनी गाड़ी रखते हैं जनरली, राइट। तो गाड़ियाँ जनरली सस्ती होती हैं यहाँ पे India के मुकाबले। दूसरा, गाड़ियों की वैरायटी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा वैरायटी है। मतलब मिनी वैन से ले लो, कूप से ले लो, सिडान्स ले लो, हैचबैक ले लो, वैगन्स ले लो, बहुत वैरायटी है। अ, और अ, अ, सस्ती भी हैं जनरली India से गाड़ियाँ। अ, दूसरा क्या है, यहाँ पे प्रोडक्ट फोकस सोसाइटी है ना, तो चीज़ें बहुत मिलती हैं। जैसे आपको बाल काटना है तो घर पे आपको रेजर ट्रिमर वगैरह सब मिल जाएगा, आप ऑनलाइन ऑर्डर कर लो और घर पे आ जाएगा आपके, कर सकते हो। गार्डनिंग के लिए आपको खुद टूल्स दिए हुए कर लो, do do it yourself का बड़ा फोकस है यहाँ पे। उसका दो रीजंस हैं। एक, यहाँ पे लेबर कॉस्ट बहुत महँगी है, तो ये आपके नेगेटिव शुरू हो गए। तो क्योंकि यहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत हाई है तो लेबर कॉस्ट लिहाजा हाई होगी। तो क्योंकि लेबर कॉस्ट हाई है तो यहाँ पे जो लोग अपर मिडिल क्लास भी हैं वो भी यू नो सर्विसेज अफोर्ड नहीं कर पाते, अ, या मिल ही नहीं पाता, या स्केरसिटी भी कह लो है। तो अ, आप देख सकते हैं जैसे नेगेटिव्स में ये सबसे बड़ा एक आता है। तो ये डिफरेंस भी है। तो US is a product based society whereas India is a service based society. तो India में जैसे हर काम के लिए आपको मेड रखी होगी, गार्डनर होगा, ड्राइवर होगा, आपका प्रेस करने वाला अलग होगा, बर्तन धोने वाली अलग होगी, आप लगा के रखते हैं। US में ये कुछ नहीं होता, सब अपना अपना काम खुद करते हैं। Even middle class, upper middle class लोग भी खुद ही करते हैं क्योंकि बहुत ही महँगा है। तो मैं आपको एक एग्जांपल दे सकता हूँ, जैसे अगर हम सियाटल का एग्जांपल लें, अ, जो वेस्ट कोस्ट की अ, सबसे ऊपर सिटी है, कनाडा से बिल्कुल लगती है, वैंकूवर और सियाटल ट्विन सिटीज़ कह देते हैं कई बारी। तो सियाटल के अंदर नैनी रखनी है अगर आपको छोटे बच्चे के लिए तो पूरे मंथ के चार्ज है उसका साढ़े पाँच हज़ार डॉलर। तो आप समझ सकते हैं कि it's a such a huge expense. India में रखनी होगी तो आपको पंद्रह बीस हज़ार रुपये में नैनी मिल जाएगी आराम से, तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है। सेम वे अगर आप अ, किराए का घर देखोगे तो कोई भी यहाँ पे मेजर सिटी ले लो, अगर वन बेडरूम अपार्टमेंट लेना है आपको तो दो ढाई हज़ार डॉलर से कम का नहीं मिलेगा, ख़ासतौर पे कोस्टल सिटीज़ जो है, वेस्ट कोस्ट पे ले लो या ईस्ट कोस्ट पे ले लो। आ, India के अंदर मतलब आपको तीस चालीस हज़ार रुपये में मिल जाएगा, तो अगेन कोई कंपैरिजन नहीं है, राइट। यहाँ पे हर चीज़ की इंश्योरेंस होती है कि गाड़ी की इंश्योरेंस भी लेनी पड़ेगी, घर की इंश्योरेंस भी लेनी पड़ेगी, मैंडेटरी टाइप हो जाती है यहाँ पे, तो उसमें भी खर्चा हो जाता है आपका एक्स्ट्रा। बाकी खाना पीना भी थोड़ा लगभग महँगा है, मतलब बहुत महँगा नहीं है, लेकिन एज़ पर योर इनकम इतना महँगा नहीं है, लेकिन India के कंपेरेटिवली थोड़ा सा रिलेटिवली महँगा है, मतलब बहुत महँगा तो नहीं है। तो ये आपके मेजर एक्सपेंस हो जाते हैं। जैसे एजुकेशन है, जैसे आपको प्राइवेट स्कूल में डालना है तो प्राइवेट स्कूल बड़ा महँगा रहता है यहाँ पे।
जैसे प्री स्कूल्स होते हैं, जैसे टॉडलर्स जाते हैं, उनको मतलब एक्सेस नहीं होती एजुकेशन की। यहाँ पे किंडरगार्टन पाँच साल के बाद स्टार्ट होता है बच्चों का, तो उससे पहले क्या करेंगे? तो उसमें अगर आप भेजते हो तो यहाँ पे नॉर्मली दो से ढाई हज़ार डॉलर स्टार्टिंग फ़ीस होती है बच्चे की। तो India में जैसे किंडरगार्टन से पहले जैसे प्री स्कूल वगैरह भेजते हो तो वो कितना ले लेगा मतलब दो दो तीन हज़ार रुपये महीना ज़्यादा से ज़्यादा, चार हज़ार ले लेगा, पाँच हज़ार ले लेगा। <laughs> यहाँ पे मतलब दो ढाई हज़ार डॉलर है, तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। अच्छा आ, और दिक्कत क्या है यहाँ पे आ, जो एजुकेशन सिस्टम है ना वो बहुत कॉम्पिटिटिव नहीं है, वो लोएस्ट कॉमन डिनोमिनेटर के लिए बनाया गया है। जो बच्चे पिछड़े हुए हैं या जिनको इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटीज़ इतनी हाई नहीं है या कॉग्निटिव एबिलिटीज़ इतनी वेल डेवलप्ड नहीं है, उसके हिसाब से यहाँ पे K12 एजुकेशन सिस्टम बनाया गया है। तो इससे होता क्या है कि बहुत सारे जो एशियंस आते हैं, जैसे चाइनीज़ भी हुए या इंडियंस हुए या बाकी सारे जो आते हैं, उनको क्या लगता है कि यहाँ पे कुछ पढ़ाते ही कुछ नहीं है, बच्चे बस खेल के और आ जाते हैं वापस। यहाँ पे पूरा फोकस कम्युनिकेशन स्किल पे रहता है, इंग्लिश बहुत अच्छी बोल लो, कॉम्प्रिहेंशन अच्छा कर लो। तो ये बहुत आप देखोगे कि मैथ वगैरह या साइंस वगैरह बहुत वीक रहती है यहाँ बच्चों की, इतना इतना नहीं फोकस करते हैं। तो वो India में बहुत अच्छा है। दूसरा आप देखोगे कि क्योंकि स्कूलिंग इतनी बढ़िया है नहीं, फोकस है नहीं, तो अगर बच्चा मोटिवेटेड नहीं है या माँ बाप साथ में ना लग जाएं तो बच्चे का बहुत स्मार्ट होना पढ़ाई में बहुत मुश्किल है एक्चुअली यहाँ पे। आ, तो ये यहाँ का एक ड्रॉबैक है। दूसरा ड्रॉबैक है जो कि बिल्कुल चेंज हो जाता है हायर स्टडीज़ में, लाइक जैसे आप एम एस या बी एस करने जाते हो वो अच्छा है, but K twelve education is not that good. दूसरा आ जाते हैं हेल्थ केयर के ऊपर। तो health care is very very worse है, मतलब one of the worst health care systems in the world US में हो सकता है। तो अगर तो आप जॉब कर रहे हैं, आपके पास इंश्योरेंस है जो आपकी कंपनी स्पॉन्सर कर देती है, तो आप हो सकता है तीन सौ डॉलर, चार सौ डॉलर, पाँच सौ डॉलर महीने में आपको इंश्योरेंस मिल जाता है, जिसमें आपकी आप और आपकी फैमिली कवर हो जाते हैं। That is also like three चार सौ पाँच सौ डॉलर पर मंथ कटता है आपका, ऐसा नहीं है कि इससे कम में काम बन जाएगा। उसके बाद भी आप जब एक्सेस करते हो हेल्थ केयर तो वो पूरा कवर्ड नहीं होता आपका इंश्योरेंस के बाद, कोपे देना पड़ता है, बीस तीस डॉलर लगते हैं जब भी डॉक्टर को दिखाने जाना है। कोई टेस्ट वेस्ट बोल रहा है तो उसके पैसे अलग लगते हैं। आ, जैसे डेंटल वगैरह का ट्रीटमेंट कराना है तो उसमें, जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ कि आपको आपको अगर कैपिंग करानी है अपने दांत की, राइट, वो यहाँ पे पच्चीस सौ ले से लेके अट्ठाईस सौ का रेट है डॉलर का, अगर इंश्योरेंस नहीं है आपके पास। अगर इंश्योरेंस है तो घट के मतलब हज़ार बारह सौ डॉलर हो जाता है रेट। यही आप India में कराओगे तो पाँच छः हज़ार रुपये में हो जाएगा कैप, मतलब दस हज़ार में हो जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, अगर बहुत बढ़िया कैपिंग कराते हो आप, राइट। तो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, लाइक कंपैरिजन ही नहीं है, लाइक कॉस्ट यहाँ पे लाइक टेन हंड्रेड टाइम्स ज़्यादा हो जाती है कई बारी। सेम वे दवाइयाँ जो पैरासीटामोल वगैरह India में दस रुपये का बीस रुपये का पत्ता आ जाएगा, यहाँ पे वो वो भी मतलब आठ दस डॉलर का एक होगा आ, पत्ता आएगा यहाँ पे, राइट। तो कहाँ दस रुपये और कहाँ आठ सौ रुपये, मतलब डॉलर को अगर अस्सी रुपये का मान लो आप, तो अगर आठ दस डॉलर की आ रही है यहाँ पे वो दवाई जो कि India में दस बीस रुपये में आ जाती है, तो मतलब it's like almost टेन टाइम्स, टेन भी नहीं ट्वेंटी थर्टी टाइम्स हायर है, राइट। और अ, दूसरा क्या है यहाँ पे हेल्थ केयर एक्सेस ऐसा है कि आपको ना हमेशा इंश्योरेंस के थ्रू जाना पड़ता है। और अ, यहाँ पे डॉक्टर्स में क्या लाइसेंसिंग ऐसी होती है कि एक डॉक्टर एक दिन में पंद्रह या बीस से ज़्यादा पेशेंट्स नहीं ले सकता, ये भी कुछ लीगैलिटीज़ हैं यहाँ पे। तो उसके चलते क्या होता है कि जब भी आपको किसी डॉक्टर को देखना है, जाना है, तो आपको इंस्टेंट अपॉइंटमेंट का फंडा ही नहीं है यहाँ पे। आपको दो महीने आगे, एक महीने आगे, डेढ़ महीने आगे की डेट देगा आपको, ठीक है। और डॉक्टर भी यहाँ पे क्या होते हैं ना, इतने मरीज तो देखते नहीं है, तो एक्सपीरियंस इन लोगों का होता है कम। तो ये ना बिल्कुल रूल बुक से आते हैं कि ये तीन टेस्ट कर लो, ये कर लो, वो कर लो और आगे बढ़ जाओ, तो पर्सनलाइज नहीं होता बिल्कुल भी। तो इन जनरल आप India में जाते हो ना जब, तो India में आपको मेडिकल फैसिलिटीज़ अच्छी मिलती हैं। एक तो एक्सेसिबल है, अगर एक पसंद नहीं आ रहा डॉक्टर दूसरे पे, तीसरे पे, कहीं भी चले जाओ, किसी भी मेजर सिटी में अगर आप रह रहे हैं India में, तो आई थिंक डॉक्टर एक्सेस आप पाँच सौ छः सौ रुपये दे के किसी को भी फीस दे के आप कर सकते हो। बहुत अच्छा डॉक्टर होगा तो हज़ार रुपये ले लेगा फीस। यहाँ US में ऐसा नहीं, आप चाह के भी नहीं कर सकते क्योंकि वो आपको इंश्योरेंस के थ्रू जाना पड़ेगा और अपॉइंटमेंट ही नहीं मिलेगा आपको, ठीक है ना। हाँ, अगर आपको रेयर कोई डिसीज़ हो गई, जैसे ऑटो इम्यून डिजीज़ है या कैंसर हो गया, या उसका कोई आप नया कोई ट्रीटमेंट दे ढूंढ रहे हैं जो कहीं एग्जिस्ट नहीं करता, तो वो US में मिल जाएगा आपको। तो जो रिसर्च ओरिएंटेड चीज़ है ना वो US में बहुत अच्छी है, लेकिन जो रोज़मर्रा वगैरह में चाहिए ना चीज़ें, आपको मेडिकल हेल्प चाहिए होती है, वो चाहिए, वो कुछ नहीं है यहाँ पे, बहुत बेकार है एक्चुअली। तो ये तो हुई बेकार बात।